सर, कुछ दिन पहले अयोध्या में सीएम मोहन यादव ने कहा कि अयोध्या के बाद मथुरा की बारी,आखिर उनके मन में क्या है?
मन में वही है जो देश के अधिकांश लोगों के मन में है। रामलला के बाद, अयोध्या के बाद लोग मथुरा की यात्रा करना चाहते हैं जो है, और वो गए थे अभी लखनऊ, तो उन्होंने यही कहा कि भाई अब अयोध्या के बाद इसकी बारी है मथुरा की। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जब रामलला मुस्कुरा रहे अयोध्या में तो फिर भगवान कृष्ण के चेहरे पे मुस्कान क्यों नहीं, उसमें क्यों विलंब है जो है, क्यों दूरी है, क्यों देरी है। तो बात उनका भाव वही है। मुख्यमंत्री हैं, जिम्मेदार पद पे हैं, तो एकदम से कुछ नहीं कह सकते, लेकिन मन का भाव सबका यही है, अधिकांश भारतीय लोगों का, और विशेषतः भाजपा और भारतवासियों का मानिए अब तो आप। अब भाजपा और भारतवासियों का अंतर जो है ना बहुत नैरो डाउन हो गया, ख़त्म हो गया मोर और लेस जो है, क्यों जो धारा बही थी राम मंदिर की, तो राष्ट्र उस धारा में बहा, आपने देखा है। 142 करोड़ कह दो, 144 करोड़ कह दो, तो बस ये है कि सबकी निगाह इस पर है कि कोर्ट कचहरी से क्लियरेंस हो तो वहाँ भी भगवान कृष्ण का बनाएं लोग, ये उनके मन की अभिलाषा थी जो उन्होंने कही।